अभी आ रहा था, एक मस्त इंसिडेंट हुआ, फटाफट मैं पार्किंग में गया, वहाँ देखा कि गाड़ी का टायर जो है वो पंचर है, एक लेफ्ट साइड वाले टायर की हवा बिल्कुल ही निकली हुई थी। ऑल्दो टायर ट्यूबलेस होते हैं बट उसकी ज़्यादा ही निकल गई, वो ट्यूबलेस में भी बेचारे में लेस में भी कुछ तो लेस हो। <laughs> तो फिर मैंने कहा यार अब कैसे किया जाए, तो फिर मैं वापस सोसाइटी के गेट पे गया और वहाँ चल रहे थे ई रिक्शा। मैं कहा ये बढ़िया है, आज इंटरटेनमेंट हो जाए, सुबह सुबह ही पंगे ले लेते हैं। मैं ई रिक्शा में बैठ गया भैया, ठीक है। उसको बोला कि बस तू दबा, खूब भगा और मुझे यहाँ पे जाना है और यहाँ पहुँचा दे। बोले ठीक है सर। अब वो क्या बीच में सवारियाँ तो बिठा ही लेता है, तो एक Aunty बैठ गए, ठीक है। अब Aunty बैठ गए, जब Aunty मुझे थोड़े टेढ़े टेढ़े देखे, <laughs> मैं भी Aunty को थोड़ा टेढ़ा टेढ़ा देखूं, मैं कहा यार ये टेढ़ा टेढ़ापन कोई दूसरा ना देख ले वरना मारेगा बहुत, <laughs> ठीक है। तो अब मुझे ऐसा आभास हुआ कि Aunty जो है वो वीडियो बना रही है मेरा, क्योंकि मोबाइल ऐसे स्ट्रेट, जनरली आप मोबाइल चलाते हो तो मोबाइल ऐसे होता है फ्लैट, स्ट्रेट करके मेरी तरफ घुमा रखा था। मैंने कहा यार ये समस्या है, <laughs> इनको क्या मैं अपराधी टाइप का लग रहा हूँ, ये वीडियो क्यों बना रही है। तो मैंने कहा ठीक है भाई, अब वीडियो बन रही है। तो बेसिकली Aunty फिर वो थोड़ी देर बाद में मुझसे बोली, क्योंकि ई रिक्शा में काफ़ी देर तक टाइम आपके पास होता है और तो कुछ करना नहीं। Aunty बोले आप physics wallah में पढ़ाते हैं? मैंने कहा हाँ। क्या पढ़ाते हैं आप? मैं जवाब देने वाला था कि उनका जवाब आ गया मैथमेटिक्स। मैंने कहा हाँ ठीक है जी, मेरा बेटा भी आपसे पढ़ता है। मैंने कहा thank you so much. हाँ जी हाँ। बोले ड्रॉप तुम्हारी क्लास का है, ड्रॉप लेना लेना चाह रहा है, पिछले साल भी उसने तैयारी की थी इधर उधर कोचिंग से, बट आपकी वीडियोस यूट्यूब पे देखी हैं और अब वो ड्रॉप लेना चाह रहा है। मैंने कहा अच्छा। तब Aunty ने बताया कि हाँ मैंने अभी उससे बात की, मतलब वो Aunty ने वीडियो कॉल अपने बेटे को मिला ली थी, बोले देख यही है क्या, <laughs> तू तो बोल रहा था बहुत बड़ा मास्टर है, ये मेरे साथ ई रिक्शा में घूम रहा है। तो बड़ा छोटा मास्टर ई रिक्शा में वो उसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है। हाँ तो मैंने कहा हाँ। तो फिर Aunty बोली, अब Aunty क्या बच्चों का मतलब अपने बच्चे के लिए जो माँ है वो तो एकदम फ्रूटफुल और बढ़िया चीज़ चाहती है। तो बोले सर आप ट्यूशन पढ़ा दीजिए। अब मैं उस मासूम से सवाल का जवाब अगर सीधा ही मना कर देता, मैंने कहा Aunty मेरे पास टाइम नहीं रहता है, मेरी क्लासेस होती हैं उससे ही मैं फ्री नहीं होता हूँ। बोले नहीं नहीं आपके घर पे आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आपके घर पे आ जाएगा, <clears throat> आप परेशान मत हो, आपको कहीं आने की जरूरत नहीं है, मैं ही भेज दूंगा, आप बस अपने दिन का एक घंटा दे दीजिए। मैंने कहा एक घंटा है नहीं, वरना मैं जरूर दे देता। नहीं नहीं बोले, फिर लास्ट में Aunty ने फिर पैसे फेंके, बोले पैसों की टेंशन मत लो, पैसों की आप टेंशन मत लीजिए। अब Aunty ने वहां पर देखना मासूमियत कितनी, हाँ तीन हजार रुपये महीना ले लेना, कोई बात नहीं, चार हजार रुपये महीना ले लेना। अब मैं मन ही मन में मतलब थोड़ा मुस्कुरा रहा हूँ, बट उनकी जो मासूमियत है अपने बेटे का भविष्य सुधारने की जो मासूम सी इच्छा थी उसकी अब डिसरिस्पेक्ट नहीं करना चाहता था, और कर कर भी मतलब क्यों करूंगा मैं डिसरिस्पेक्ट। बट हाँ the original thing is कि मेरे पास टाइम नहीं है, बात पैसे की है ही नहीं, बात अगर टाइम होता तो ऐसे ही बता देते, ठीक है।
फिर Aunty ने कहा एक बार आप उससे बात कर लीजिए। मैं कहा बिल्कुल। सुबह सुबह बेटा बेटे से फोन मिलवा दिया। मैं कहा हाँ बेटा क्या हाल है, और पीछे से ई रिक्शा जो है वो गड्ढों में ठप्पे खाता हुआ घूम रहा है। बेटे ने भी पूछ लिया, लड़के तो आप जानते ही हो। बोले सर ये ई रिक्शा में कहाँ घूम रहे हो? फिर मैंने इसको पूरी स्टोरी नहीं एक्सप्लेन की, अब ये वीडियो देखेगा तो समझ जाएगा। मैंने पूरी स्टोरी नहीं एक्सप्लेन किया, ऐसे ही कभी कभी ई रिक्शा में भी जाना चाहिए ना, समझ में आया ना। तो फिर बोला कि सर ऐसे ऐसे है। फिर मैंने कहा बेटा कोई बात नहीं, Prayas JEE two point O batch start हुआ है, आप वहाँ पे ज्वाइन कीजिए, ठीक है। बोला ठीक है सर, उसको समझा दिया।